below । आप सब का स्वागत है अपके अपने चैनल health tips हिंदी में दोस्तों, आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही मैथवपून टॉप uranium आई हूँ 今天 स्वाहिए हूँ, आज मैं आपको बताने वाली हूँ और खांसी बिगड़ जाती है लंबे समय से हो रही खांसी आपको परिशान कर देती है इसे सांस फूलना, बलगम होना या बलगम सूखने जैसे लक्षम दिखाई देने लगते हैं दवाईयों के साथ साथ घरेलू नुसकों से भी इस परिशानी से रहत पाए जा सकते हैं आईए जानते हैं अनार का छिलका किस तरह से इस्तमाल करने से आप इस परिशानी यानि खांसी से छुटकारा पा सकते हैं अनार सेहत के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है गुणों से भरपूर अनार की बहुत सारे फाइदे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि खांसी से रहत पाने में इसके छिलके भी बहुत कारगर हैं आईए जानते हैं किस तरह करें अनार के छिलकों का इस्तमाल अनार के छिलकों को धूप में सुखा दे इसके बाद इसे बारिक पीस ले सुबह शाम रोजाना अनार के छिलके का चुरन एक छोटे चमच्छ सुबह शाम खाएं आप इसे चाये तो चाये के साथ या फिर गुन्मने पाने के साथ भी सेवन कर सकते हैं इससे आपको बहुत ही फाइदा होगा तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो उमिद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कामेंट बॉक्स पर कामेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ टिप सिंधी को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम फिर मिलेंगे आपकी प्राब्लम हमारी सॉलिशन के साथ मैं होंगी रोजाना नए-ने घरे लूप चारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें तैंक यू